वेलो स्टूडेंट्स ओनी सुपर क्वीज में आपका स्वागत है इसने पहला क्यूस्टन देखिए निवन में से किसमें वायू का वेक सबसेदिक है ए टाइफून बी जंजावात सी चकरवात डी बवंडर विंड वेलोस्टी किसके अधिक है इसका सयांसर दीजिए ए अगला क्यूस्टन है नेचल एम बैंकमेंट्स फांड ओन अपर वेली साइट्स आर नोन एज उपरी घाटी किनार प्रपाइज अने वले प्याकर्तिक तटबंदों क्या क्या गादाता है ए हाई बैंक्स उच किनारे बी लीउस तटबंद सी बंस मेंड डी रिज कटक इसका स्यांसर देजिए दुबराद देखिए इसको उच किनारे बी तटबंद सी मेंड डी कटक इसका स्यांसर है बी तटबंद तटबंद का जाता है ओप्शन बी इस राइट आंसर अगला क्यूशन देखिए बाट इज मिंट बाई इस तुमस स्लडम रूमद देख क्या होता है एक नदी का मोहाना जहां यह समुद्रे में मिलती है बी पानी की संकिन पट्टी तटो बुहंडों को वैल्ज करती है सीदो मासागरों को वैल्ज करने वाली भूमी की संकिन पट्टी बूमी की दो बड़े शितरों को जोडने वाली भूमी की संकिन पट्टी इसका से आंसवर दीजी इस थुमस क्या होता है इसका से आंसवर होगा option D भूमी के दो बड़े छेतरों को जोडने वाली भूमी की संकिन पट्टी option D is right answer अगला किसन देखिए सबसे गैरा मास अगर कौन सा है दिदे पेस्ट ओशन इज A. Arctic B. परसांत C. Atlantic D. हिंद मास अगर सबसे गैरा मास अगर कौन सा है A. Arctic B. परसांत C. Atlantic D. इंडियन हिंद मास अगर इसका सयांसर होगा option B. परसांत मास अगर इसकी गैराई 4000 मीटर है और 10911 मीटर इसक्यों चाही है सबसे गैरा मास अगर है और मेरेन ट्रेंज कहा पाई जाती है आप option में देना इसको इसको इसका अंसर comment में देना option B. इस राइट अंसर अगला question देखिए कौन सा अगर है जिसको 88 दिन लगते है सुरी की प्रेरी कर्मा में 88 दिन लेता है वो अगला question देखिए जो सुरी की प्रेक्रमा को करने में 89 दिन का समय लेता है option A is राइट आंसर अगला क्योशन देखिए रेकिस्ताई शेतर में मिट्टी के कटाव के जांच किस प्रकार की जाती है इने डेजर्ट रिजन सोजी रिजन कैन बी चेक्ट बाई A. ट्री प्लन्टेशन और एफ़ोरस्टेशन B. क्रोप रोटेशन C. कॉंट्टूर प्लोईंग D. यूजिंग फार्म मेनूर A. वरक्सर उपनिया वनीकरण B. फसल चकरण C. समोज जोताई D. खेत की खाद का उप्योग करना इसको सयांसर दीजिए इसको सयांसर होगा ओप्शन A. वरक्सर उपनिया वनीकरण के द्वारा मिटी के कटाव के जाच की जाती है ओप्शन A. इस राइट आंस्वर अगला क्योशन देखे ताईगा किन का जंगल है ताईगा इजिए फोरेस्ट ओफ A. हर्बल वरक्स B. नरम लकडी के वरक्स C. मिसरित वरक्स D. अलपाइन पेड A. हर्बल ट्रीज B. सॉफ्टू ट्रीज C. मिक्स ट्रीज D. अलपाइन ट्रीज C. अलपाइन पेड है जो ताईगा है उनका जंगल है C. अगला क्योशन देखे Which one of the following is called as roaring 40 निमने लिखित में से किसे चीक 43 साके काजाता है A. चारिस से साथ डिग्री Celsus के भी दक्से नहीं गलाद में बैने वाली हमाएं B. उत्री गलाद में चारिस से साथ डिग्री नोर्थ के बीच हमाएं बैती है C. बहुत थंडी हमाएं जो सर्द्यों में चलती है D. बहुत गरम होते हैं बैने वाली गर्मी के वाएं दुबार देखे इसको wind blowing in southern hemisphere between 14 degree south to 16 degree south B. winds blowing in northern hemisphere between 14 degree to 16 degree north C. very cold winds which blow in winters D. very hot and fast blowing summer winds इसको सयांसर दीजिए इसका सही आंसर होगा option B उत्रकुलार्द में 44 degree north के भी चमाई बैती है option B is right answer इसको चीखता 30 सका जाता है और 50 degree वाले को परचंट 50 और 60 degree को चीखता 60 option B is right answer अगला question देखिए which planet has the fastest rotation किस गर्या का गुणन सबसे अधिक होता है A. Jupiter B. Saturn C. Earth D. Mars इसको सयांसर दीजिए सयांसर होगा A. Jupiter ब्रेस्पती का गुणन सबसे तेज होता है option A is right answer इसका गुणनतर 9 गंटे चपन मिनट का 9 गंटे चपन मिनट option A is right answer Jupiter अगला question देखिए which is now the following is cold current कोन सा एक सीथ परवा है A. अगुलास धारा B. पूरा अस्टेली धारा C. किरोश्यो धारा D. कैलिफोर्निय धारा A. अगुलास करंट B. इस्ट उस्टेलिया करंट C. किरोश्यो करंट D. कैलिफोर्निय करंट इसका सयांसर होगा option D. कैलिफोर्निय धारा है जो सीथ परवा है option D is right answer अगला क्यों देखिए एकलोजिकल सिस्टम इज ए पार्सित परणाली क्या है एक जेव परणाली है एक जेव रसानिक परणाली है एक बोतिक रसानिक परणाली है एक जेव परणाली है इसका इसको दुबारा देखिए ecological system क्या होता है a biological system a biochemical system a physio chemical system a bio ecological system इसका सई आंसर होगा option D जे पाइस्तितिक प्रणाली bio ecological system option D is right answer अगला केशन देखिए कौन से नदी ब्रंच गाटे मिस्तित है which of the following rivers lies in a rift valley a looney, b chumble, c sawn, d तापती इसका सई आंसर है option D तापती नदी है जो एक ब्रंच गाटे मिस्तित है option D is right answer अगला केशन देखिए कुरोश धारा है जो किस के दर्ट पर पाइजाती है a England, b Japan, c Thailand, d Sri Lanka इसका सई आंसर दीजिए दुबारा देखिए कुरोश धारा किस के दर्ट पर पाइजाती है a England, b Japan, c Thailand, d Sri Lanka इसका सई आंसर होगा option B जापान option B is right answer अगला केशन देखिए प्रस्वी पर परियोग करने होगी पाने का मुख इस रोत क्या है a ocean महासागर, b rivers नदिया, c underground water, भूमी गजल, d precipitation वर्शा इसका सई आंसर दीजिए a महासागर, b, नदिया, c, भूमी गजल, d वर्शा इसका सई आंसर होगा option C भूमी गजल है जो पीनियोगी पाने का मुख इस रोत है option C is right answer अगला केशन देखिए इंदर किला राष्ट उधान, खिरगंगा राष्ट उधान और सिम्बल बारा राष्ट उधान किस राजे में है इंदर किला नेसल पार्क, खिरगंगा नेसल पार्क and सिम्बल बारा नेसल पार्क are in which state a हिमासल पर्देश, b उतराखंड, c जम्मू एंड कस्मीर, d.c. किम इसका सयांसर रवा, option a हिमासल पर्देश, हिमासल पर्देश में है सारे राष्टो दान, option a is right answer ऐसा पूरो से पस्यम की और गती करने वाला ग्रह कौन सा है अगला क्यूशन देखिए the planet revolving east to west is a. Venus, सुक्र, b. Mars, c. Neptune, d. Pluto a. सुक्र, b. Mangal, c. Neptune, d. Pluto इसका सयांसर दीजिए इसका सयांसर होगा, option a, Venus, सुक्र को morning and evening star भी का दाता है और यह east to west east to west की और revolving करता है option a is right answer और Neptune और Neptune और Uranus है जो north to south revolving करते है option a is right answer अगला क्यूशन देखिए कौंकन रेलवी ट्रेक पासिज थू वीच ओफ दी फॉलोविंग कौंकन रेलवी ट्रेक निमने कित में से किस से होकर गुजरता है इसका answer आप comment box में देंगे दुबार देखिए क्यूशन को कौंकन रेलवी ट्रेक किस में से होकर गुजरता है ए पूर्वी घाट बी वैस्टन पस्थमी घाट डी सी सत्पुडाज डी निलगरी अगला क्यूशन देखते हैं निमने खित में से कौन सा अधिकार भारत के समीधान में नहीं है लेकिन से मौली का अधिकार होने के लिए सरोज नारेदर सपष्ट किया गया है पॉइंट आउट विच फ्रॉम् दी फोलोविंग इस नोट राइट अनुमिर्ट इन दी इसका सयांसर होगा ओप्शन ए राइट टू प्रिवेश इनिश्टा का अधिकार ओप्शन ए राइट आंसर अगला क्यूशन देखिए अगला क्यूशन है कौन सा भारत के समिधान में समय अधिकार नहीं है लेकिन सरोज नारेदवारे एक मोली का अधिकार गोशित किया गया है ओप्शन ए राइट टू लाइफ जीवन का अधिकार ओप्शन बी सारजनिक रोजगार के मामलों में असरों की समानता इसका सही आंशर दीजिए इसका सही आंशर होगा ओप्शन दी स्थाई आवास का अधिकार ओप्शन D is right answer राइट टू पर्मानेंट आउसिंग ओप्शन D is right answer अगला क्यूशन देखे वो है the power of prorogation in case of state legislature राजे विदाइका के मामले में स्थाई करण की सक्तिकिन के पास होती है इसका दुबारह देखिए कौन है जिसके पास राजे विदाइका के मामले में स्थाई करण की सक्तिकिन है ए राश्पती बी गवर्नर सी विदाइका के देक्स डी एक राजे के मुखमंत्री इसका स्यांसर दीजिए बहुत अच्छा क्यूशन है ये इसका सही आंसर होगा ओप्शन बी गवर्नर राजे पाल के पास सारी सक्तियां होती है ओप्शन बी इस राइट आंस्वर अगला क्यूशन देखिए इसको राजे विदाइका के मामले में सरकारी वेवसाइक के लिए आउसे कारे सादक संख्या क्या है अगला क्यूशन देखते हैं अगला क्यूशन है भात के लिएंटर को माले का परिक्सक मुख्य लेखा का और माले का परिक्सक किस रूप में कारी करते हैं इसका अगला क्यूशन देखते हैं इसका सही आंसर है उप्सन सी यूशन और स्टेट गवर्नमेंट्स संग और यह सरकार है जो गिए भात के लिएंटर को माले का परिक्सक मुख्य लेखा कार और माले का परिक्सक किस रूप में कारी करते हैं उप्सन सी इस राइट आंस्वर अगला क्यूशन देखिए इसका सही आंसर दीजिए इसका सही आंसर होगा ओप्शन दी पंचाहित राज वेवस्था ओप्शन दी इस राइट आंसर अगला क्यूशन देखिए इसका सही आंसर होगा ओप्शन दी प्रस्थाओन प्रस्थाओना को भारत का समिधान का दरपन कहा जाता है और समिधान क किसने कहा था प्रस्थां समिधान के आत्मा किस ने कहा था इसका आप कमेंट बॉक्स में देंगे ओप्सन डी जाइट आंस्वर अगला क्यूसन देखिए अगला क्यूसन है कौन सा एक ग्राम बंचायत का कारिय नहीं है परसासनिक कारिय नहीं है इसका साया आंसर होगा Option C, कोली सिख्षा प्रादान करना अगला किस्टन देखिए अकोडिंग दिप्रेंबल दी प्रस्ताना के अन्सवार समिधान अपने अधिकारों के प्राप्त करता है अधिकारों के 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 अधिका पीपर ओफ इंडिया ओप्शन भी ज्राइट आंस्वर अगला क्यूस्टन देखें बहुत अच्छा क्यूस्टन है इसका सयांजर होगा ए नर्गिश्दत नर्गिश्दत अगला क्यूस्टन देखें भारत के राश्पती के चुनाव में विवाद का मामले की जांच कोन करेगा इसका सयांजर होगा ओप्शन सी सुप्रेम कोट ऑफ इंडिया भारत का सर्वस्ट नाले है जो भारत के राश्पती चुनाव में विवाद का मामले की जांच करेगा ओप्शन सी राइट आंस्वर अगला क्विश्चन देखिए निवनेखित में से किस मामले में सुप्रेम कोट ने का था कि प्रस्ताओना भारत समितान का इसा नहीं है इसको देखे एक बार किस मामले में सुप्रेम कोट ने का था कि प्रस्ताओना भारत समितान का इसा नहीं है इसका सयांसर होगा ओप्शन ए बेरू बाड़ी बनाम यूरन केस और केसन भारती केस और L.I.C. ओफ इंडिया केसी दोनों इस प्रस्ताओना भारत समितान का इसा है ओप्शन ए इस राइट आंस्वर अगला क्विश्चन देखिए इसका सयांसर होगा ओप्शन बी फंडामेंटल राइट्स और आपको यह पताओना चाहिए फंडामेंटल राइट्स कहां से लिए गए है इसका आंसर आप कमेंट बोक्स में देंगे ओप्शन बी जराइट आंस्वर अगला क्विश्चन देखिए किस समयदानिक संसोदन अधिनियम में प्रस्तान में समाधिसब जो अभ्यक्त किया A.42 संसोदन D.B.44 C.43 D.41 इसको दुबार देखिए कौन समयदान संसोदन अधिनियम ने है जिसमें प्रस्तान में समाधिसब जो अभ्यक्त किया गया था सोचलिस्ट को इसका सयांसर अप्शन ए 42 वा समयदानिक संसोदन अधिनियम ओप्शन एज राइट आंस्वर अगला क्यूस्टन देखिए वितायोग मुख्य रूप से राश्पती से किसके से मिस्पारिस करने के समधित है अगला क्यूस्टन देखिए जब मातमगान देखता हुई थी तब किसने कहा था कोई विश्वास नहीं करेगा कि उनके जैसे वक्ति कभी इस दुनिया में आये था ओप्शन ए बटन रसेल बी लिए टोलस्टोई सी अलबट आइंस्टीन बी अब्दु खान अब्दु गफार खान जब मातमगान देखता हुई थी तो किसने कहा था कि कोई विश्वास नहीं करेगा कि उनके जैसे वक्ति कोई दुनिया में आये था इसका स्यांसर दिजीए इसका स्यांसर होगा ओप्शन सी अलबट आइंस्टीन इसका स्यांसर दिजीए चितोडगर रास्थान में है और यहां बिजय स्तमकंदी रिमान राना कुम्भा नहीं करवाय था और कब करवाय था 1447 में मालवा बिजय के उपलक्स में और ओप्सन डी इस राइट आंसर राना कुम्भा अगला क्युश्टन देखिए इसका सयांसर होगा अगला क्या आंसर अगला क्युश्टन देखिए केबिनेट मिशन भारत आया था इसका सयांसर है ऑप्सन डी 1946 केबिनेट मिशन क्लिमेंट एटली उस ताइम पे क्लिमेंट एटली है वह वहां के युके के पधान मंत्री थे ऑप्सन डी राइट आंसर अगला क्युश्टन देखिए अगला क्युश्टन देखिए बात में सबसे पहले आने वाले सबसे आखिर में जाने वाले कौन थे इसका सय आंसर होगा पूर्दगाली ओप्सन ए राइट आंसर यह तो 14-16 में आये थे और 1961 में यहां से गए थे और गोवा इनका मेंन सेंटर था ओप्सन ए राइट आंसर अगला क्युश्टन देखिए वा जी ओथर ओप दी कादंबरी ग्रेट रोमांटिक पले महान रोमांटिक नाट कादंबरी के लिखे कौन था A. बानबट B. हर्चवर्दन C. भासकरवर्दन D. बिंदु सार इसका सही आंसर है बानबट कादंबरी का लिखे कौन था बानबट ओप्शन A. इस राइड आंसर अगला क्रिस्टन देखिए कुट्ब मिनार वाज कंप्रीट बाई दी फेमेस रूलर इसका सही आंसर है बी इल्तुत्मिस C. फिरो साथ उगलक D. अलाउद इन खिल जी इसका सही आंसर है बी इल्तुत्मिस और इसे निर्मान सुरू किसने करवाय था कुतुब दे नेर्बक ने और पूरा इसको क्या था इल्तुत्मिस ने जो इसका सानीन लो था ओप्शन B. इस राइड आंसर अगला क्रिस्टन देखिए कौन सा है जो गलत है एक क्रिस्टन देवराय ने अमुक्त माल्यादा बी ह पर इसका साहा था है कुन सा गलता है इसका साइड आंसर है किर्शन देवराय ने अमुक्त माल्यादा लिख्था था हर्षवर्दन नागाननद और कैदा से ने जीतुसाहार और विसाड़त जो यह बहुत बड़ा संस्क्त का माकावे जिसमें अर्जन और सीउ के बारे में क कहा गया है option D is right answer option D अगला क्यूशन देखिए भातिराश्टी कॉंग्रेस के पर्थ मुस्लिम अधिक्स कौन थे वा दी फर्स्ट मुस्लिम प्रेजिदेंट ओफ दी इंडियन नेशनल कॉंग्रेस एक मुमद अली जिन्ना बी बदुरुद तैप जी सी सरसेद एमद खान बी अब्दुलकमराम आजाद इसका सयांसर होगा बदुरुद तेप जी ओप्शन B इसराइट आंस्वर किस गुप्ट सासके सासनकाल में चिन्यातरी फायन भारता आये था नूरिंग बिच गुप्ता किंग स्री इंडिर दी चाइनिज डेवलर फायन विजित इंडिया दुबार देखिए चिन्यातरी फायन भारत कब आये था इसका सयांसर होगा ओप्शन C चन्यातरी फायन भारता आये था नूम्बिनी से आये था ओप्शन C जी राइट आंसर और नूम्बिनी यह जो बोध मात्मबूद की जरम स्थली है ओप्शन C जी राइट आंसर अगल East India Company से British Raj Singhasan, B. British Raj से Singhasan East India Company, C. East India से Company से Governor General, D. British Nidiasak Mandel. इसका सही आंस्वर होगा A. British East India Company से British Raj Singhasan. उप्सन A. इस राइट आंस्वर. अगला क्युस्टन देखते हैं. The issue on which the civil disobedience moment of 1930 was Lomest Vaz. किस मुद्दे पर उनिस तीस का नागरी का अवग्यांदर में सुरू किया गया था? A. भारतियों के लिए रोजगार के समाना उसर. B. भगत सिंग की परसाविद फांसी. B. सरकार का नमक पर एक अधिकार. D. पून सवराज. दौरा देखे इसको. A. Equal Employment of Opportunities for Indians. B. The Purpose Execution of Bagas Singh. C. साल्ट मोनोपोली एक्साइज़ बाइडिक्स गर्नमेंट. D. Complete Freedom. इसका सायांसर है. Option C. सरकार का नमक पर एक अधिकार. यहां पर साल्ट पर टैक्स को कम करना था. इसका उदिश्य मेंट थाई. Option C. is right answer. अगला क्यूशन देखिए. गुवादी रास्ट गवर्नर जनरल ओफ इंडिया भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? A. सर क्रिप्स. B. लोड माउंट बेटन. C. राजगोपलाचारी. D. सर एटली. C. इसका सयांसर होगा. C. राजगोपलाचारी. Option C. ये मदरा से प्रेजडेंसी से बिलोग करते हैं. सतंदर पार्टी. इनने इस संस्ताप को में से एक थे. इनने भारत रतन दिया गया था. C. राजगोपलाचारी. चक्करवर्ती राजगोपलाचारी. अगला क्यूशन देखिए. किस निज़िस्क स्थांत में गांजी की निज़िक स्थांत का दर्शन का प्रतेक सभाव नज़राता है? A. समान कारी के समान वेतन. B. मुफ्स कानुने साहिता और प्सला का प्रावधान. C. गायों केता पर प्रतिबंद. D. एत्यासिक मैत्यों के समार को इक स्रक्षा. इसका सही आंसर दीजिए. Equal pay for equal work. Provision of free legal aid and advice. Provision of the slaughter of cows. D. protection of the monuments of historical importance. इसका सही आंसर होगा. Option C. गायों केता पर प्रतिबंद. Option C. इस राइट आंसर. अगला क्यूशन देखिए. Who gave the concept of total devolution? संपुन क्रांती के उधाना किसने दी? A. जय प्रकास नारायन. B. महात्मा गांदी. C. काल मार्क्स. D. लेनिन. इसका सही आंसर होगा. Option A. जय प्रकास नारायन. ये हर चीज़ें बदलाव चाहते थे. और इनका मार्क्सिजम से सोचलिजम की ओर जना चाहते थे. Option A. इस राइट आंसर. अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो शेर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें. Only SuperQi Channel. धन्यवाद.